नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे घर का बना आमचूर पाउडर, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। गर्मियों का मौसम है, काफ़ी अच्छी धूप मिल जाती है और आम भी काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाते हैं। तो इन्हीं कच्चे आमों से हम घर पे ही आमचूर पाउडर बना के तैयार करेंगे। यहाँ पर कुछ कच्चे आम हैं, इन कच्चे आमों को अच्छी तरह से धुल लेना है और धुलने के बाद इनके ऊपर का छिलका उतार लेना है छिलने की सहायता से। और छिलका उतारने के बाद अब इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। जितना छोटा हो सके उतने छोटे टुकड़ों में काटिए। और यदि आपको काटना नहीं पसंद है तो आप चाहें तो इसे घिसनी से घिस के भी सुखा सकते हैं और सुखाने के बाद बहुत ही आसानी से आपका घर का बना हुआ आमचूर पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। आमचूर पाउडर बनाने के लिए जब भी आम आप लेते हैं तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, आम थोड़े से खट्टे होंगे, बड़े होंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से आसानी से आमचूर पाउडर बनके तैयार हो जाते हैं। खट्टे होंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है आमचूर पाउडर का, और बड़े होते हैं तो बनाने में थोड़ी आसानी होती है। मैंने जो ये आम ले रखे हैं थोड़े छोटे थे तो मुझे इसे काटने में थोड़ी मेहनत लगी। और इसी तरह से जो आम का गूदा वाला भाग होता है उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है और इसे अच्छी तरह से सुखा लिया जाता है। काटने के बाद अभी ये टुकड़े बड़े-बड़े लग रहे हैं, लेकिन सूखने के बाद बहुत ही छोटे-छोटे हो जाते हैं ये। और इन्हें साफ़ सूती कपड़े पर फैला देना है, कहीं भी जहाँ पर आपके आंगन में, दरवाजे पर या छत पे अच्छी धूप आती हो। मैं इसे यहाँ अपने छत पर फैला दूँगी। यहाँ पे काफ़ी अच्छी दिन भर धूप लगती है और जब तीन से चार दिन की अच्छी धूप इन आम के टुकड़ों पर लगेगी तो ये अच्छी तरह से सूख कर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एकदम सुबह-सुबह के समय ही अच्छी तरह से अपनी छत पर इन आम के टुकड़ों को सूती कपड़े पर फैला दिया है। एक दिन की अच्छी धूप लगने के बाद ये इस तरह से बनके तैयार हुआ है। अब इसे पंखे के नीचे कपड़े में इसी तरह से फैलाकर छोड़ देना है और तीन से चार दिन की बहुत अच्छी धूप लगाने के बाद ये इस तरह से सूख कर तैयार हो जाते हैं। देखिए कैसे आवाज़ आ रही है एकदम कटकट की। और इसे तोड़ के देखना है, इस तरह से चेक कर लेना है। जब इस तरह से खट-खट टूटने लगे तो समझ लीजिए कि ये आमचूर पाउडर बनाने के लिए एकदम बिल्कुल तैयार है। अब इसको थोड़ा-थोड़ा करके मिक्सी के जार में डालकर पीस लेना है। हम लोग गांव में इसी तरह से साल भर के लिए आमचूर पाउडर घर पे ही बना के तैयार कर लेते हैं। ये आमचूर पाउडर हमारे यहाँ अप्रैल से जून के महीने तक बनाए जाते हैं, क्योंकि अप्रैल और जून के महीने में ही काफ़ी अच्छी धूप होती है, जिससे आम अच्छी तरह से सूख जाते हैं, आम के टुकड़े अच्छी तरह से सूख जाते हैं और आमचूर पाउडर बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बार आमचूर पाउडर पीसकर तैयार हो चुका है। अब इसे इस तरह के बड़े से छन्ने में डाल दिया जाता है और डालने के बाद इसे छान लिया जाता है। तो जो महीन वाला टुकड़ा है वो सब नीचे गिर जाता है और जो मोटे वाले टुकड़े बचते हैं उन्हें फिर से पीस लिया जाता है।
हमारे आम बिल्कुल फ्रेश थे, इसे मैंने अच्छी तरह से सुखाया था और अच्छी तरह से सुखा के जब हम आमचूर पाउडर बनाकर तैयार करते हैं तो बहुत ही प्यारी सी खुशबू उठती है एकदम कच्चे आमों की। और ये जो आमचूर पाउडर बन के घर का तैयार होता है, आप इसे किसी भी रेसिपी में यूज़ करेंगे, आपकी रेसिपी का टेस्ट ये बढ़ा देते हैं आमचूर पाउडर। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा घर का बना हुआ आमचूर पाउडर दरदरा होता है और दरदरा ही ज़्यादा अच्छा लगता है। हमारे यूपी बिहार के घरों में जो मोटी लाल मिर्च का अचार बनता है, सभी लोग पूछते हैं कि वो इतना टेस्टी कैसे होता है। तो कुछ कमाल तो इस घर के बने हुए आमचूर पाउडर का होता है, क्योंकि हम लोग मार्केट का जो आमचूर पाउडर है वो नहीं इस्तेमाल करते हैं। घर का बना हुआ आमचूर पाउडर इस्तेमाल करते हैं, गर्मियों के दिन में बना लेते हैं और जब फरवरी और मार्च के महीने में मोटी लाल मिर्च मिलने लगती है तो उसे बनाने के लिए इसी आमचूर पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। काफ़ी टेस्टी लाल मिर्च का अचार बन के तैयार होता है। उस अचार की वीडियो भी आप लोगों को वीडियो के लास्ट में मिल जाएगी। और यहाँ पर हमारा घर का बना हुआ आमचूर पाउडर बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है। इसे आप किसी भी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। ये घर का बना हुआ आमचूर पाउडर आपकी रेसिपी के स्वाद को दो गुना से चार गुना कर सकता है। और इसी तरह से आप आमचूर पाउडर बनाकर किसी भी सूखे कंटेनर में, चाहे प्लास्टिक के या फिर कांच के जार में रख दीजिए। साल दो साल बिल्कुल भी नहीं ख़राब होंगे। और अगर आप इसे ज़्यादा और सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल और नमक मिला के रख दीजिए और भी ज़्यादा दिन तक ये चलेंगे। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो अगर थोड़ी सी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए।